ये हमने बनाई है अपने ठाकुर जी के लिए बहुत ही प्यारी सी shawl. ये हमने 7 नंबर के ठाकुर जी के लिए बनाई है। देखिए हमने 2 कलर से बनाई है, बीच में हमने थोड़ा सा रेड कलर यूज किया है और साइड में हमने वाइट कलर से बनाई है। बिल्कुल वाइट कलर है ये और ये है रेड कलर। हमने दोनों कलर से मिलाकर बहुत इजी बन जाने वाली shawl है। 15 से 20 मिनट में ये shawl आराम से बन जाएगी, इसमें बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता। और ये हमने 7 नंबर के ठाकुर जी के लिए बनाई है। तो चलिए सेम shawl बनाना स्टार्ट करते हैं, वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर करना। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके लिए मैंने यहाँ पे 2 कलर की ऊन ली है। आप चाहे तो सिंगल कलर से भी बना सकते हैं, जैसे आपकी चॉइस, जैसे आपको अच्छा लगे। आप कोई भी कलर यूज कर सकते हैं। मेरे पास ये कलर रखे थे तो मैंने सोचा कि यही यूज कर लेती हूँ। तो आप कोई भी कलर यूज कर सकते हैं, जो भी आपको अच्छा लगे, आपकी चॉइस है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। ऐसे हम नोड लगाएंगे। सबसे पहले ऐसे ऐसे डाल लेंगे क्रोशिया को और फिर हम ऐसे निकालेंगे, ऐसे बस ऐसे ऐसे हम निकालते जाएंगे ऐसे। बहुत ईजी है। ये हमने 45 चेन ले ली है। पहले जो हमने ये बनाई है, ये shawl हमने 7 नंबर के ठाकुर जी के लिए बनाई है, तो इसमें हमने लगभग ली है 70 चेन। और अब हम बना रहे हैं 3 नंबर के ठाकुर जी के लिए, 3 से 4 नंबर के ठाकुर जी के लिए, तो हमने ली है 45 चेन। अब हम क्या करेंगे, अब देखिए आपको हमने ऐसे किया, हम 2 चेन छोड़ेंगे, तीसरी चेन से निकाल लेंगे ऐसे। तीसरी चेन से हमने ऐसे निकाल लिया, फिर हम ऐसे 2 फंदे, फिर 1 फंदा, फिर हम दोबारा ऐसे करेंगे, इसी चेन से हम दोबारा निकालेंगे, एक चेन से हम 3 बार निकालेंगे, इसी चेन से हमने दोबारा निकाला, सेम चेन से 4 फंदे, 2 फंदे, 1 फंदा, फिर हमने सेम चेन से दोबारा निकाला, ऐसे हम एक चेन से 3 बार निकालेंगे, फिर एक चेन बनाएंगे, फिर हम छोड़ेंगे 1 2 चेन छोड़ेंगे, तीसरी चेन में फिर से बनाएंगे, 2 2 चेन छोड़ते जाएंगे, तीसरी चेन से बनाएंगे। ये देखिए ऐसे।
फिर हमने ऐसे किया, फिर हमने 2 चेन छोड़ी, 1 2, तीसरी चेन में बनाया ऐसे। सॉरी मैं खुद ही भूल गई, एक चेन में हमें 3 बार बनाना है, एक चेन में 3 बार बनाना है। 2 बार हो गया, 3 बार हो गया। फिर हमने इसे एक चेन बनाया, फिर हमने 1 2 छोड़े, तीसरी चेन में बनाया, तीसरी चेन से एक बार बनाया। एक मिनट मैं टॉर्च ऑफ कर देती हूँ, अब सही दिखाई दे रहा है। ये देखिए हमने ऐसे बनाया, फिर हमने दोबारा उसी चेन में बनाया, एक चेन में हमें 3 बार बनाना है, फिर हमें 2 चेन छोड़ते हुए तीसरी चेन में बनाना है, 2 और 3। फिर हमने एक चेन बनाई, फिर हम 2 छोड़ते हुए 1 2 तीसरी में बनाएंगे। फिर हमने ऐसे बनाया, एक क्रोशिया बना लिया, 2 है ये और अब ये तीसरा क्रोशिया। फिर हम सिंपल चेन बनाएंगे, फिर हम 1 2 चेन छोड़ते हुए तीसरी चेन में डालेंगे, 1 2 3। फिर हम 2 चेन छोड़ के तीसरी में बनाएंगे। मतलब समझिए, हम पहले, मैं आपको समझा देती हूँ एक बार। पहले हम एक चेन से 3 बार बनाएंगे, 3 डबल क्रोशिया बनाएंगे, एक चेन में 3 डबल क्रोशिया बनाएंगे। फिर हम एक सिंपल चेन बनाएंगे ऐसे, फिर हम 2 चेन छोड़ते हुए तीसरी चेन के अंदर बनाएंगे ऐसे। फिर हम तीसरी चेन में 3 बार डबल क्रोशिया बनाएंगे, फिर हम एक सिंपल चेन बनाएंगे, फिर हम इसी तरह से सारा बनाएंगे। 2 ये हो गया, सेम चेन में हमने 3 डबल क्रोशिया बना लिया है। देखिए इसी तरह से ये है ना, 3 सेम चेन से 3 बार बनाया, फिर हमने एक चेन बनाई, फिर 3 बार बनाया सेम चेन में, फिर एक चेन बनाई, फिर 3 बार बनाया, ऐसे हमने पूरी। चलिए पूरी रो कंप्लीट कर लेते हैं, फिर दिखाते हैं। देखिए हमने ये रो कंप्लीट कर ली है।
अब हम कैसे बनाएंगे, देखिए ये हमने कंप्लीट कर लिया। अब हम इधर टर्न करेंगे 1 2। अब ये है ना 1 2 3, 3 चैन को हम छोड़ेंगे। अब हम बनाएंगे इसमें 3 चैन, सेम सेम इसी में हम दोबारा बनाएंगे 2 3। इसी तरह से एक चैन बनाई, फिर हमने 1 2 3 चैन छोड़ी, इसमें बनाई 1 2 3। इसी तरह से फिर एक चैन बनाई, फिर इसी में बनाया 1 2 3। देखिए इसी तरह से, है ना, इसी तरह से हम कंप्लीट कर लेंगे। तो चलिए कंप्लीट करते हैं, फिर दिखाते हैं। इसी तरह से हम बनाएंगे लगभग 6-7 रो के अकॉर्डिंग, 6-7 रो के अराउंड बनाएंगे हम। तो चलिए बनाते हैं, फिर बताते हैं। ये देखिए हमने 3 रो कंप्लीट कर ली है। देखिए 1 2 3, हमने 3 रो कंप्लीट कर ली है। अब हम लगाएंगे ग्रीन धागा, ग्रीन ऊन। तो अब हम ग्रीन ऊन कैसे ऐड करेंगे आप देखिए। इससे पकड़ेंगे हम, यहाँ से निकालेंगे इसे ऐसे। अब हम लगाएंगे एक ऐसे नोड और हम करेंगे ऐसे 1 2 3 ऐसे लेंगे। ये जो धागे हैं इनको साथ में लेते हुए चलेंगे ऐसे। अब 3 बार 3 टाइम्स निकाल लेंगे, 1 2 3। फिर 1 चैन बनाई, फिर ये 3 चैन छोड़ दी और 4th चैन से निकालेंगे 1 2 3।
देखिए हमने 3-3 बना लिया है। ऐसे हम बनाते जाएंगे। ये देखिए हमारी 7 रो कंप्लीट हो चुकी है। हमने 7 रो कंप्लीट कर ली है, 3 यहाँ पे और 3 यहाँ पे, और हम बीच में हमने ग्रीन कलर की ऊन से एक रो बनाई है। और ये धागा जो हमारी रो कंप्लीट होने के बाद बचा था वो मैंने कट नहीं किया है ताकि गांठे गांठे ज़्यादा ना आए। मैंने यहाँ पे लंबा रख लिया है। इससे हम जब फंदे बनाएंगे ना तो उन्हें अटैच कर देंगे। अब हम फंदे बनाते हैं। चलिए फंदे बनाने के लिए हमने ये ऊन ली है। हम इन्हें 3 फिंगर पर ऐसे लपेटेंगे, 3 फिंगर पर ऐसे, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15, 15 बार हम लगभग इन्हें ऐसे लपेटेंगे। फिर हम इन्हें ऐसे गोल गोल करते हुए ऐसे थोड़ा लंबा कट करेंगे और हम इन्हें नोड लगा देंगे ऐसे। हम 2 बार लगाएंगे नोड ताकि खुले ना। देखिए ऐसे हमने लगा दी है ऐसे। अब इसे बीच में से ऐसे कट कर देंगे ऐसे। चलिए एक और बनाते हैं। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15, लगभग 15 बार लिया है। अगेन थोड़ा एक्स्ट्रा कट करेंगे और 2 नोड लगाएंगे। अगेन बीच में से कट करेंगे ऐसे। देखिए ऐसे। इसी तरह से हमने खूब सारे फंदे बना लिए हैं। और अब हम इसे अटैच करते हैं फंदों को। देखिए ऐसे हम निकाल लेंगे। एक बार और डबल बार करेंगे, डबल बार लगाएंगे इन्हें ताकि खुलने के बिल्कुल चांस ना रहे। ये देखिए ऐसे। अब हम लेंगे दूसरा फंदा, उसे भी ऐसे ही लगाएंगे।
इसे भी हम ऐसे ही अटैच कर देंगे। अब हम लगाएंगे ऐसे। इसी तरह से हम दोनों साइड सारे फंदे लगा लेंगे।
देखिए हमारी शॉल कंप्लीट हो चुकी है। हमने सारे फंदे सुई की हेल्प से ऐड कर लिए हैं इसमें। और अब हम इन फंदों को ऐसे इक्वल रख के शॉल को कट कर लेंगे। सारे फंदों को इक्वल इक्वल कट कर लेंगे। देखिए बहुत ही अच्छी प्यारी सी शॉल बनकर हमारी रेडी हुई है। अब हम इन फंदों को ऐसे सीजर की हेल्प से कट कर लेंगे। जितने बड़े आप रखना चाहे रख सकते हैं और जितने कट करना चाहे आप कट कर सकते हैं। देखिए मैंने यहाँ पे सारे फंदों को कट कर लिया है। देखिए ये हमारी बहुत ही प्यारी सी शॉल बनकर तैयार हो गई है। ये हमने 3 से 4 नंबर के कान्हा जी के लिए बनाई है। ये 3 से 4 नंबर, 3, 4, 5 नंबर के कान्हा जी को बहुत ईजिली आ जाएगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना।
दूसरी साइड से भी हम ऐसे ही कट कर लेंगे।
Thank you, thanks for watching.